जय हिंद गाइस, कैसे हैं आप लोग? आशा करती हूँ कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे। मैं लकी आप लोगों का अपने यूट्यूब चैनल पे एक बार फिर से स्वागत करती हूँ। तो गाइस, बहुत सारे लोगों का कमेंट आ रहा था कि Bihar Police Written Examination 2023 जो कि इक्कीस हज़ार तीन सौ इक्यानवे पोस्ट को लेके होने वाली है, तो उसके एग्जामिनेशन में, Written Examination में कौन कौन से Document लेके जाने हैं और क्या क्या सामान लेके जाने हैं एग्ज़ाम सेंटर पे और कौन कौन से सामान नहीं ले जाने हैं। और बहुत सारे कमेंट ये आ रहे थे कि जो एग्ज़ामिनेशन के बाद क्वेश्चन पेपर अपने साथ ला सकते हैं या फिर वहीं पे जमा कर दिया जाता है, ओ एम आर सीट को कैसे भरना है, अदर स्टेट वाले कैंडिडेट का सेंटर कहाँ जाएगा और बिहार वालों का कहाँ जाएगा और एडमिट कार्ड कब से डाउनलोड होंगे। तो इन तमाम बातों की जानकारी मैं आपको इस वीडियो में दूंगी। वीडियो को देखना है पूरा। अगर मेरे चैनल पे आप नए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना, लाइक कमेंट शेयर करते रहना। तो गाइज, सबसे पहले मैं आपको बताऊंगी कि Written Examination में कौन कौन से Document लेके जाने हैं आपको। तो सबसे पहले जो है ना वो Written Examination का एडमिट कार्ड लेके जाना है। उसके साथ ही एक आईडी प्रूफ, चाहे वो वोटर आईडी हो, आधार कार्ड हो, पैन कार्ड हो, ड्राइविंग लाइसेंस हो, तो एक आईडी प्रूफ और Written Examination का एडमिट कार्ड और ब्लू और ब्लैक पेन, बस इतने ही चीज़ लेके जाने हैं अंदर। बाकी जो भी आपके पास पैसे वगैरह होंगे या पर्स वगैरह या वॉच होंगे तो उन सब चीज़ों को बाहर ही निकाल दिया जाएगा। और एक भी कोई सा भी इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस नहीं। और वहाँ पे कान वगैरह भी चेक किया जाता है कि ब्लूटूथ वगैरह तो नहीं लगा है, कुछ भी इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस अंदर नहीं लेके जाना है। तो ये सब चीज़ आप वहीं पे छोड़ के जाओगे बाहर में। जो भी आपके साथ जाएंगे, आपके पेरेंट्स हो, मम्मी पापा हो, आ, मतलब पेरेंट्स हो या भाई बहन हो या फिर कोई फ्रेंड वगैरह हो, तो उनको दे देना है बाहर में ही। और कुछ भी सामान आप इससे ज़्यादा एक्स्ट्रा सामान आप कुछ भी लेके नहीं जा सकते हो अंदर। बस एडमिट कार्ड और एक आईडी प्रूफ और ब्लू ब्लैक पेन, बस इतने ही चीज़ लेके जाओगे अंदर। तो गाइज़, अब मैं बताऊंगी आपको कि अदर स्टेट वाले लोगों का सेंटर कहाँ पे पड़ेगा। तो भाई बिहार में ही पड़ेगा, Bihar Police का एग्ज़ाम है तो। और लेकिन हाँ, बिहार के किसी भी डिस्ट्रिक्ट में आपका सेंटर जा सकता है, आप चाहे अदर स्टेट के गर्ल्स हो या बॉयज़ हो। और बिहार के जो मेल कैंडिडेट हैं तो उनका एग्ज़ाम सेंटर भी बिहार के किसी भी डिस्ट्रिक्ट में जा सकता है। लेकिन बिहार की जो गर्ल्स कैंडिडेट हैं तो उनका सेंटर जो है ना तो उनके होम डिस्ट्रिक्ट में ही जाएगा, जो उनका डिस्ट्रिक्ट है उसी में एग्ज़ाम सेंटर पड़ेगा। तो लड़कियों का सबसे अच्छा है क्योंकि आ, उनका सेंटर पड़ेगा अपने होम डिस्ट्रिक्ट में ही। उसके बाद एडमिट कार्ड कब से डाउनलोड होंगे, तो भाई एडमिट कार्ड जो है ना वो किसी भी एग्ज़ाम्स के एडमिट कार्ड एग्ज़ाम से 10 दिन पहले इशू कर दिया जाता है और एग्ज़ाम से 10 दिन पहले से आप अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड करने लग सकते हो। तो फिर एग्ज़ाम से 10 दिन पहले इशू कर दिए जाएंगे। और अभी इसका कोई नोट, ऑफिशियल नोटिफिकेशन नहीं आया है कि कब इशू किए जाएंगे। तो एग्ज़ाम से 10 दिन पहले इशू कर दिए जाते हैं, इसलिए पैसेंस बना के रख रखें और हड़बड़ाना नहीं है, घबराना नहीं है, एकदम पैसेंस बना के रखना है। भाई एग्ज़ाम ही है, नॉर्मल एग्ज़ाम के जैसे आपको लेना है, जैसे आपने टेंथ ट्वेल्थ के एग्ज़ाम दिए थे उसी हिसाब से इस एग्ज़ाम को भी देना है, कोई ज़्यादा इशू नहीं है।
तो गाइज़ अब बात करेंगे ना कि ओ एम आर सीट जो है उसको कैसे भरेंगे और एग्ज़ामिनेशन के बाद क्वेश्चन पेपर का क्या होता है। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं, आप एग्ज़ाम सेंटर में इन करोगे और रिटन एग्ज़ाम का एडमिट कार्ड और एक आईडी प्रूफ और ब्लू ब्लैक पेन लेके आप अंदर जाओगे। फिर उसके बाद आपका जो हॉल या रूम नंबर या जो भी है, तो आप अपने रूम नंबर या हॉल में जाओगे, एंटर करोगे, फिर अपने सीट को देखोगे और वहाँ पे जाके आप बैठोगे। फिर उसके बाद जितनी भी उन लोगों की प्रोसेस होती है, जैसे कि ये फिंगर प्रिंट या उसके बाद सिग्नेचर या फोटोग्राफी, तो वो सब हो जाएगा। उसके बाद आपको मिलेंगे आंसर शीट, उसमें ओ एम आर शीट को भरना रहता है, अच्छे से ओ एम आर शीट मिलेंगे उसको भरने को। तो भाई ओ एम आर शीट को बहुत ही बारीकी तरीके से भरना है, क्योंकि आपका रिजल्ट जो है ना वो ओ एम आर शीट पे ही डिपेंड करता है। जिस तरीके का ओ एम आर शीट भरोगे उस हिसाब से रिजल्ट बनेगा। यानी कि अगर आप बहुत ही बहुत ही ब्रिलियंट कैंडिडेट हो, बहुत ही ज़्यादा पढ़ के गए हो और बहुत ही अच्छी प्रिपरेशन है आपकी और आपको सारे क्वेश्चन आ रहे हैं, ठीक है, लेकिन हाँ अगर आपने ओ एम आर सीट में थोड़ा सा भी मिस्टेक करा ना तो भाई नहीं बनेंगे आपके रिजल्ट, बिल्कुल भी नहीं बनेंगे। आर टी आई करोगे तो भी कुछ होने वाला नहीं है उसे। इसलिए ओ एम आर सीट को बारीकी से देख के, दो से तीन बार देख के भरना है, क्योंकि आपका रिजल्ट जो है, आपका जो फ्यूचर है, जो आप लोग सपना देख रहे हो Bihar Police में आने का, तो वो आपका डिपेंड करता है ओ एम आर सीट पे। तो इसलिए अच्छे से ओ एम आर सीट को भरना है। फिर उसके बाद आपको मिलेंगे क्वेश्चन पेपर और फिर क्वेश्चन पेपर बनेंगे, फिर आपके पास टाइमिंग हो जाएंगे शुरू। उसके बाद आपको सारे क्वेश्चन के आंसर फिल करना है। तो ओ एम आर सीट में चार ऑप्शन होते हैं, तो आप लोगों को जैसे पता ही होगा, सबको पता होता है, चार ऑप्शन होते हैं ना। तो जैसे कि मान लो कि अगर कोई क्वेश्चन है तो आपको लग रहा है कि इसका आंसर ए है, तो आपने ए को फिल कर दिया, ठीक है। फिर थोड़ी देर के बाद आप कंफ्यूज हो जाते हो, फिर सोचते हो नहीं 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 इसका आंसर तो मैंने पढ़ा था कि बी है, तो आप क्या करते हो, ए को कट कर देते हो, बी पर फिल कर देते हो। तो भाई इसमें अगर बी सही भी होगा ना तो भी आपको आंसर नहीं मिलेगा, क्योंकि आपने वहाँ पे कट कुट कर दिया है। इसलिए कट कुट वगैरह कुछ भी नहीं करना है और एक ही बार में सोच समझ के भर देनी है और कट कुट बिल्कुल भी नहीं करना है, अच्छे से भर देना है। फिर एग्ज़ाम होएगा, फिर एग्ज़ाम का जो है ना आंसर शीट और क्वेश्चन पेपर दोनों वहाँ पे जमा ले लिए जाते हैं, तो आपको अपने साथ लाने नहीं दिए जाएंगे क्वेश्चन पेपर, वहीं पे वो जमा हो जाता है। तो इसलिए ज़्यादा टेंशन की बात नहीं है, क्वेश्चन आंसर और आंसर शीट दोनों भी जमा कर दिए जाते हैं वहाँ पे। तो गाइज़ आई होप कि आप लोगों को ये वीडियो अच्छी लगी हो। तो गाइज़ अब आप लोग बताओ मुझे कि आप लोगों की तैयारी कैसे चल रही है। अब टाइम तो बहुत कम है, उन्नीस दिन लगभग बचे हुए हैं प्रस्तावित डेट के हिसाब से, तो डेट बढ़ भी सकता है और या तो उस डेट में भी हो सकता है, अभी कुछ कहा नहीं जा सकता है। तो गाइज़ अच्छे से तैयारी करो, टा, टाइम बहुत कम है आप लोगों के पास में, और बस एक सीट कंफर्म कर लेनी है भाई। इतनी जान जी झोंक दो इस बार, जान लगा दो भाई, एक लाख लोग क्वालिफाई करेंगे और आपको टक्कर देने के लिए सत्ताईस लाख लोगों ने फॉर्म भरा है, तो भाई कांटों का टक्कर है, एक सीट कंफर्म करनी है, अच्छे से मेहनत करो, खूब अच्छे से पढ़ो। और अभी आपके पास जो भी टाइम है ना, दो घंटे, चार घंटे, पाँच घंटे, तीन घंटे, जो कुछ भी समय है ना, आप जी जान लगा दो रिटन एग्जामिनेशन में, क्योंकि भाई मौका बार बार नहीं आती है। तो एक मौका है आप लोगों को सिलेक्शन लेने का, तो आप लोग अभी आप लोगों के पास टाइम है, अच्छे से मेहनत करो, खूब फोकस करो। जीके जीएस को तो एकदम गर्दा गर्दा कर दो, क्योंकि सत्तर परसेंट क्वेश्चन जो होते हैं ना वो जीके जीएस से आते हैं भाई, तो जीके जीएस को तो एकदम गर्दा कर देनी है। जीके जीएस पे बहुत ज़्यादा फोकस करो और बाकी सब अपने आप हो जाएगा, उतना ज़्यादा हार्ड नहीं होता। लेकिन जीके जीएस जो है ना वो समुद्र है, तो भाई जीके जीएस पे ज़्यादा फोकस करनी है और टेंशन नहीं करना है, घबराना नहीं है। समय जितना पास आ रहा है तो घबराहट हो रही होगी आप लोगों को। जो रियल कैंडिडेट होते हैं ना तो उनको ऐसा होता है, वो घबराहट फील करते हैं जो रियल होते हैं। बाकी जो फेक टाइप के होते हैं ना, जो दूसरे पर डिपेंड रहते हैं, तो उनको कोई टेंशन ही नहीं होती है। लेकिन हाँ, अगर जो रियल रहते हैं ना कैंडिडेट, तो उनको बहुत घबराहट होती है कि आगे क्या होगा, कैसा होगा मेरा एग्ज़ाम, कैसे होगा, कैसे रिजल्ट बनेगा, कैसे मैं फिजिकल करूँगा या करूँगी, किस तरीके से मैं ज्वाइन करूँगा या करूँगी, इस टाइप के बहुत सारे क्वेश्चन उनके मन में आते हैं। तो भाई तो आप लोग पैसेंस बना के रखें, कुछ नहीं होने वाला है। और एकदम पैसेंसफुली बस सिर्फ और सिर्फ आप अभी रिटन एग्ज़ाम पे फोकस करो। आपके सामने में रिटन एग्जामिनेशन है, उन्नीस से बीस दिन बचे हुए हैं, अच्छे से पढ़ाई करो, बस एक सीट कंफर्म कर लेनी है और अपने ड्रीम को पूरा करना है। इस वर्दी को पाने का जो सपना आपने देखा है ना, उसको पूरा करना है, बस एक सीट कंफर्म कर लेनी है। उस टाइप का मेहनत करो मेरे दोस्त। अभी आप बाहर घूमो वगैरह मत, कुछ मत करो, इधर उधर मत जाओ, भटको मत, अपने आप को कैद कर लो बीस दिन के लिए और आपका रिजल्ट हंड्रेड टेन परसेंट बनेगा। और खूब अच्छे से मेहनत करो भाई। तो गाइस आप लोगों को ये वीडियो कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताना, और अच्छी लगी तो लाइक कमेंट शेयर ज़रूर कर देना। जय हिंद, जय भारत।